कुछ दिन पहले 2000 रुपये बंद हो जाने के बाद, यानी कि उसको विड्रॉ कर लिया गया मार्केट से, डिमोनिटाइज नहीं किया गया। विड्रॉल एंड डिमोनिटाइजेशन में एक बहुत बड़ा अंतर होता है। उसके बाद ही एक खबर और आई थी दैट 500 रुपए की नोट के साथ भी ये सेम चीज हो सकता है, यानी कि क्या मार्केट से 500 रुपए का जो नोट है उसको भी विड्रॉ कर लिया जाएगा। और दोस्तों ये आपको बखूबी याद है जब 2016 में 500 और 1000 रुपए का डिमोनिटाइजेशन हुआ था, सरकार 2000 रुपए के नोट्स लाई थी। अब इसी बीच में खबर ये भी आ गया RBI से दैट 2000 रुपीज नोट को अब मार्केट से उठा लिया जा रहा है, यानी कि विड्रॉल किया जा रहा है। ऐसी सिचुएशन पर आपको बिल्कुल भी याद भी नहीं होगा अब लास्ट टाइम 2000 का नोट कब इस्तेमाल किए थे। एक आरटीआई से पता चलता है 2017 से ही सरकार ने 2000 रुपीज के नोट के प्रिंटिंग कम कर चुके थे। 2017-18 में 111 मिलियन करेंसी नोट्स प्रिंट किए गए थे, 18-19 में 46 मिलियन और 2019-20 के बाद से सरकार एक भी 2000 रुपीज के नोट प्रिंट नहीं किए थे। ऑफिशियली कोई भी रीजन नहीं आया, पर अभी इसी बीच में एक और न्यूज सरफेस में आ जाता है दैट 500 रुपए के नोट के साथ भी बिल्कुल ऐसा ही कुछ हो सकता है, यानी हो सकता है 500 रुपए का नोट का भी circulation मार्केट से उठा लिया जाए। अभी RBI एनुअल रिपोर्ट अगर देखा जाए, 500 रुपए का नोट का एक फर्जी मार्केट क्रिएट किया गया है। अब ऐसे में ये रिपोर्ट कह रहा है कि 14.4% इंक्रीज है पिछले साल के मुकाबले। अब वो फर्जी 500 नोट कितना मार्केट पर सर्कुलेट हो रहा है, तो RBI खुद बोल रहा है 2020-21 में 39,453 रुपीस, ये नंबर बढ़ के 2021-22 में हो गया 79,669 रुपीस। अब ये बढ़ करके 2022 एंड 23 में हो गया 91,110 रुपीस। अभी इस तरीके से एक फर्जी मार्केट क्रिएट किया जा रहा है 500 रुपीस के नकली नोटों के। अभी ऐसे में देखिए 2000 रुपीस का भी फर्जी बनाया जा रहा था, ऐसा नहीं है कि ये नहीं हो रहा था, बट बड़ा करेंसी है, बड़ा नोट है, वैल्यू भी ज़्यादा है, तो इंसान बहुत ज़्यादा सिक्योरिटी फीचर्स का चेक वगैरह करेंगे, मशीन में डालकर करेंगे। और जैसे कि मैं आपको बताई 2017 के बाद से ही सरकार बहुत कम कर दी थी 2000 रुपीज़ नोट के मतलब प्रिंटिंग वगैरह करना। अभी ऐसे में देखिए 500 रुपीज़ का फर्जी नोट बहुत ज़्यादा मार्केट में सर्कुलेट होने लग रहा है। अब इसको देख करके बहुत सारा स्पेकुलेशन बनाया जा रहा है। कुछ लोग बोल रहे हैं कि 1000 रुपीज़ को वापस इंट्रोड्यूस किया जाएगा या फिर 500 रुपीज़ को विड्रॉ किया जाएगा। अभी ऐसे में RBI से एक ऑफिशियल स्टेटमेंट दिया जाता है गवर्नर के द्वारा। Governor Shaktikanta Das ji क्लियरली बोल दिए दैट इस तरीके का स्पेकुलेशन बनाना अभी ठीक नहीं है, क्योंकि RBI का कोई भी थिंकिंग नहीं है 500 रुपीस को विड्रॉ करने का या फिर 1000 का जो नोट है उसको री इंट्रोड्यूस करने का। RBI रिपोर्ट से ये भी पता चलता है नकल जहां पर 500 रुपीस के लिए ज्यादा हो रहा है, on the other hand 2000 rupees में इसका रेट कम होता हुआ दिखाई दे रहा है। 2022-23 में RBI खुद 4.6% नकली नोट डिटेक्ट किए और अदर बैंकों ने मिलकर के 95.4% डिटेक्ट किए नकली करेंसी। अभी सेम टाइम स्पैन में 2000 रुपीस के 9806 पीसेस Fake पाई गई है। तो आप देख सकते हैं किस तरीके से एक बहुत बड़ा फर्जी मार्केट क्रिएट किया गया 500 रुपीस के नोटों का। नाउ एक और चीज़ में ध्यान आपको देना है दैट धीरे धीरे देश डिजिटल हो रहा है एंड डिफरेंट तरीके से डिजिटल करेंसीज को भी इंट्रोड्यूस किया जा रहा है। अब ऐसे में पेटीएम, यूपीआई, अमेजन पे डिफरेंट तरीके से मदद कर रहा है सरकार के साथ। और हमको ये भी देखने को मिल रहा है RBI का एक लेटेस्ट पायलट प्रोजेक्ट जहां पर आपको डिजिटल करेंसी के एक्सचेंज में मिलेगा कॉइन्स, जिसको कहा जा रहा है cash based traditional coin vending machine QCVM। ये देश में लागू होगा एक ऑथेंटिकेशन प्रोसीजर के माध्यम से। वेंडिंग मशीन में ऐसा नहीं कि आप सौ रुपये डाल दिए और आपके पास कॉइन आ जाएगा, नहीं, आपको एक डिजिटल करेंसी, आपको ऑथेंटिकेट क्यूआर कोड वगैरह स्कैन करना पड़ेगा यूपीआई के थ्रू या फिर डायनेमिक कोड के साथ। अभी RBI पायलट प्रोजेक्ट पांच बैंकों के साथ चल रहा है कोलेबोरेशन करके। देश के 12 शहर के 19 लोकेशंस में अभी इस प्रोजेक्ट को रोल्ड आउट किया गया है। और ये भी आप नोटिस जरूर किए होंगे, धीरे धीरे जो बड़े बड़े करेंसी नोट था जैसे कि 2000 रुपीज, इसका circulation स्टॉप कर दिया जा रहा है, क्योंकि अभी मार्केट में 2000 रुपीज विड्रॉ हो जाने के बाद सबसे बड़ा जो डिनोमिनेशन है दैट इज 500 रुपीज। क्योंकि RBI अगर मार्केट से उठा लेंगे तो आम जनता किस तरीके से उसको इस्तेमाल करेंगे। बट that doesn't mean अभी भी 2000 रुपीज वैलिड लीगल टेंडर नहीं है। बट बात समझिए, जब हाईएस्ट करेंसी 100 रुपीज हो जाएगा, यानी कि 100 रुपये हाईएस्ट करेंसी india में हो जाएगा, तब आपको ब्लैक मनी भी इकट्ठा करके रखने की दिक्कत आएगी। अभी 2000 रुपये क्या आप पॉकेट में लेके चले जाओ, 10-20 गड्डी है ना, जितना कम वाला करेंसी उतनी ही ज़्यादा डिफिकल्टी आएगी ब्लैक मनी वगैरह दीवारों में, बोरिया बिस्तर में छुपा के रखने में। तो इस तरीके से ब्लैक मनी को भी कंट्रोल किया जा सकता है। अभी अगर 10 रुपए हो जाता है तो ट्रक लेके चलो। अभी ऐसे में अगर आम जनता के पास कोई फर्जी नोट आ जाता है तो आपको कौन सा स्टेप उठाना चाहिए, RBI खुद ये बोल रहे हैं। सपोज आप एटीएम गए और आपके पास पता चल रहा है एक फर्जी 500 रुपीज आ गया है, तो आपको इमीडिएटली उस नोट को सीसीटीवी कैमरा में दिखाना चाहिए और सिक्योरिटी गार्ड को ये इन्फॉर्म करना चाहिए, नंबर वन। नंबर टू, आपके पास एक ट्रांजैक्शन रिसिप्ट होना चाहिए। थर्ड स्टेप में उस नोट को ले जाना पड़ेगा आपके बैंक पर, ट्रांजैक्शन रिसिप्ट के साथ आपको डिपॉजिट करना पड़ेगा, आपको एक फॉर्म दिया जाएगा, उसको फिल करने के लिए कहा जाएगा और उस Fake करेंसी के बदले में आपको एक ओरिजिनल नोट दिया जाएगा। RBI के गाइडलाइन के हिसाब से ये क्लियरली मेंशन किया गया है, अगर कोई कस्टमर के पास एटीएम मशीन से Fake नोट निकलता है, बैंक इमीडिएटली कस्टमर को रिफंड करेंगे। अभी अगर आपके पास कोई पर्सनल ट्रांजैक्शन के दौरान कोई Fake करेंसी आ जाता है, देन आप कुछ भी नहीं कर सकेंगे अगर आपके पास कोई हार्ड एविडेंस नहीं होता है तो। अगर नोटों की संख्या पाँच से ज़्यादा होता है तो बैंक अथॉरिटी पुलिस कंप्लेन वगैरह करेंगे।
और अगर कम होता है तो बैंक अथॉरिटी आपको इमीडिएटली रिफंड कर देंगे। और पनिशमेंट का बात अगर किया जाए तो अगर आपको पता है एक नोट जाली है, फर्जी है और जानते हुए भी नॉलेज के साथ आप उसको मार्केट में सर्कुलेट करने की कोशिश कर रहे हो तो आईपीसी सेक्शन 489 सी के तहत पनिशमेंट हो सकता है सात साल से लेकर के लाइफ इम्प्रिजनमेंट, आजीवन कारावास और दोनों ही एक साथ फाइन। और अभी रुकिए जरा, थोड़ा सा इसके ऊपर भी ध्यान दीजिए। एक रिसेंट आरटीआई से यह भी पता चल रहा है दैट 88,032 करोड़ रुपए का 500 रुपए के नोट्स इंडियन इकोनॉमी से मिसिंग है। इसके ऊपर आपका क्या कहना है, कमेंट में ज़रा बताना प्लीज़।